हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोग का आप सभी के अपने channel supporting of Pharmacy में। दोस्तों जैसे कि आप लोग जान रहे हैं बी Pharmacy थर्ड सेमेस्टर वालों का Pharmaceutical organic chemistry हम लोग यूनिट फोर चल रहा है, ठीक। तो यूनिट फोर में हम लोगों ने सबसे पहले वाले लेक्चर में देखा है introduction and classification of polynuclear hydrocarbon. I hope आप सभी लोग पार्ट वन वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखे हैं तो जाके देख लेना। ये दो लेक्चर हम लोग कंप्लीट कर लिए, ये दो पॉइंट एक ही लेक्चर में बहुत ही आसान तरीके से कंप्लीट कर लिया है। तो नहीं देखें तो जाके देख लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेन पहला लेक्चर, ठीक। पहला लेक्चर देखेंगे तो बेसिक आप लोग का तैयारी रहेगा, ठीक। आज के लेक्चर में हम लोग पूरा स्टार्ट करेंगे, जो कुछ बाकी है टोटल कंप्लीट करेंगे। तो क्या बचा हुआ है इस यूनिट में? Diphenylmethane, naphthalene, phenanthrene, anthracene and triphenylmethane. तो ये जो one two three four five, five topic जो बचे हुए हैं टोटली इसी ही लेक्चर में आज ही हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो किसी को कहीं पे कोई भी डाउट हो तो ज़रूर बता देना कमेंट बॉक्स में, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर के हुए। सबसे पहले हेडिंग डालेंगे डाइफेनिल मेथेन। तो देखिए डाइफेनिल मेथेन में सबसे पहले आप लोग डालेंगे हेडिंग स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर लिखने के बाद आप लोग लिखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ डाइफेनिल मेथेन, ठीक। इसके लिखने के बाद आप लोग को दो रिंग बनाना है बेंजीन का, देखिए ऐसे बना देना है, और बीच में फिनाल का दो स्ट्रक्चर ऐसे बना देना है इसी तरीके से। देखिए लिखा है डाइफेनिल, it means दो फेनिल यहाँ पे आपस में फिनाल के स्ट्रक्चर हैं, इसके बीच में मेथेन लगा हुआ है, इसी को हम लोग कहते हैं डाइफेनिल मेथेन। समझ में आ गया आप लोग को? नहीं समझ में आया? जैसे देखिए मान लीजिए इसी तरीके से कुछ बना हुआ है ना, स्ट्रक्चर कैसे बना हुआ है देखिए यहाँ पे देखिए, ठीक। तो कुछ जब स्ट्रक्चर इसी तरीके से बना हुआ है और लिखा है डाइफेनिल मेथेन का स्ट्रक्चर बनाना है, तो आप लोग को दो फिनाल का कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर बना लेना है, दो फिनाल का, ठीक। अब इन दोनों के बीच में आप लोग को मेथेन अटैच करना है। क्या हो गया है, इसी को हम लोग कहते हैं डाइफेनिल मेथेन। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे, नहीं समझ गए होंगे तो एक बार ध्यान से पढ़ेंगे, समझ में आ जाएगा। दो फिनाल का स्ट्रक्चर को आपस में ऐसे अटैच करेंगे, इन दोनों के बीच में हमारा मेथेन जोड़ देंगे, उसी को हम लोग कहते हैं diphenyl methane. So it is called as diphenyl methane. तो स्ट्रक्चर बना लेंगे आप लोग, तैयार भी हो जाएगा। तो ये क्या होता है, सबसे पहले इसमें लिखेंगे it is a colourless to pale yellow melting solid and ये कमर्शियली जो होते हैं diphenyl methane should be at least 97% जो ये होते हैं प्योर होते हैं। बस कम से कम आप लोग इसके बारे में इतना लिख देना, इसीलिए टिक लगाया हूँ।
और तो आगे लिखे गए हैं, लेकिन कम से कम आप लोग इतना तैयार कर लेना। और देखिए ये यूज किए जाते हैं फ्रेग्रेंस के लिए, परफ्यूम में, सोप में एंड शैम्पू में, ये सब के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक। Diphenylmethane. अब हम लोग बात करने जा रहे हैं केमिकल रिएक्शन के। तो केमिकल रिएक्शन में तीन हेडिंग आप लोग तैयार कर लीजिए, अगर कहीं नहीं आ रहा है किसी में भी तो इतना तो लिख देना, oxidation, halogenation, nitration, nitration, halogenation, oxidation, ठीक। इसके बारे में लिखना है आप लोग को। तो ट्रिक बना के पढ़ेंगे तो आप लोग का तैयार हो जाएगा। नाइट्रेशन, हैलोजिनेशन, ऑक्सीडेशन। तो नाइट्रेशन क्या होता है? नाइट्रेशन में देखिए it is a undergoes nitration, जब ये हीट होता है किसके कंसंट्रेशन के साथ, एच एन ओ थ्री के साथ होता है, तो H two S O four के मिक्सचर में, तो हमारा क्या होता है, देखिए Diphenylmethane जो हमारा होता है ये हीट होता है किसके साथ, H N O three and H two S O four के साथ, तो हमारा बनता है वन बेंजीन फोर नाइट्रोबेंजीन, ठीक। और इससे फिर हमारा वही होता है हीट, तो हमारा बनता है बीस फोर नाइट्रो फेनिल मेथेन, यही बनता है। तो ये जो हमारा रिएक्शन है बहुत ही आसान है दोस्तों, एक से दो बार आप लोग अपने कॉपी में बनाएंगे तो नाइट्रेशन ये तैयार हो जाएगा, ठीक। नाइट्रेशन ये हो गया। अब देखिए हैलोजिनेशन, तो हैलोजिनेशन में क्या लिखेंगे, देखिए हैलोजिनेशन, हैलोजिनेशन को जो हम लोग ट्रीट करते हैं किसके साथ, लिक्विड ब्रोमीन के साथ, तो it is a under the bromination, तो ब्रोमिनेशन होता है एट एथेन मेथेन कार्बन, ठीक, एट मेथेन कार्बन। तो Diphenylmethane का स्ट्रक्चर बनाना है, हैलोजिनेशन में बी आर टू के प्रेजेंस में होता है, जब ये ट्रीट होता है तो हमारा बनेगा डाइफेनिल ब्रोमाइड। अब आप लोग समझिए ये कैसे बन रहा है। देखिए यहाँ पे जो बी आर टू है, यहाँ से एक एच हट गया और यहाँ से एक, देखिए यहाँ से समझिए आप लोग टू यहाँ से हट जाएगा और यहाँ से भी टू हट जाएगा बी are to से, तो सी एच दो जगह टूटेंगे और बी आर ऊपर हो जाएंगे, इसे हम लोग कहते हैं डाइफेनिल ब्रोमाइड, ठीक। आप लोग को समझ में आ गया। आप देखिए ऑक्सीडेशन की बात करते हैं, ऑक्सीडेशन में क्या होगा, अपान ऑक्सीडेशन Diphenylmethane जो होता है ये देता है क्या, बेंजोफिनोन, बेंजोफिनोन देता है। तो Diphenylmethane से हमारा देखिए इनके प्रेजेंस में बन रहा है बेंजोफिनोन। सिंथेसिस, देखिए सिंथेसिस इसका इंपॉर्टेंट होता है, जिसका दो सिंथेसिस हम यहाँ पे दे दिए हैं, आप लोग बना लेना। बेंजल क्लोराइड से हमारा क्या बन रहा है, Diphenylmethane एंड बेंजोफिनोन से Diphenylmethane बन रहे हैं हमारे, ठीक। तो इसको आप लोग आराम से बैठ के बना लेना। तो चलिए आगे हम लोग बात करने जा रहे हैं। हम लोग का देखिए Diphenylmethane जो है ये टोटली कंप्लीट हो गया, इंट्रोडक्शन, स्ट्रक्चर एंड क्या classify, sorry chemical reaction, chemical reaction and synthesis पूरा कंप्लीट हो गया। आगे बात करने जा रहे हैं Naphthalene. तो चलिए देखते हैं Naphthalene के बारे में। Naphthalene, Naphthalene में आप लोग सबसे पहले बनाएंगे स्ट्रक्चर।
स्ट्रक्चर बनाने के बाद दो बेंजीन रिंग आपस में अटैच करके बना दीजिएगा, दिस इज कॉल्ड Naphthalene. वही होता है हमारा Naphthalene. और इसका फार्मूला क्या होता है, स्ट्रक्चर ऑफ Naphthalene हो गया। इसका फार्मूला जो होता है ये होता है C ten eight, C ten H eight, यही होता है इसका फार्मूला। अब इसमें क्या लिखेंगे, तो Naphthalene जो होता है ये सिंपलेट पी एन एच होता है, जो कि इट अकर्स कब होता है, वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड के साथ होता है with the characteristic strong odour, and ये ऑब्टेंड किया जाता है ईथर कोल तार से या फिर पेट्रोलियम डिस्टिलेशन से ये क्या किया जाता है, ऑब्टेन किया जाता है। और ये यूज किया जाता है dyes, plastic, lubricant and explosive के लिए ये यूज किया जाता है। और ये जो होता है जब हाई लेवल्स के Naphthalene वेपर्स होते हैं तो ये इनहेल्ड होते हैं, it cold cause the nausea, vomiting, headache, ठीक, ये इसी के लिए होते हैं। तो यही सब इसके कारण होते हैं, ठीक, समझ गए आप लोग। तो Naphthalene का स्ट्रक्चर हो गया, फार्मूला हो गया, इसके बारे में जानकारी भी हम लोगों ने ले ही लिया। अब बात करने जा रहे हैं हम लोग केमिकल रिएक्शन की। तो केमिकल रिएक्शन देख के तो आप लोग डर ही गए होंगे कि कितना खतरनाक इसका रिएक्शन बना हुआ है। Reduction, oxidation, chlorination, electrophilic substitution reaction, यही चार रिएक्शन आप लोगों को पढ़ना है इसमें। लेकिन आप लोग तो डर गए होंगे कितना खतरनाक बना हुआ है। तो देखिए डरने की बात नहीं है आप लोग को। सबसे पहले एक काम करिए, ये स्ट्रक्चर Naphthalene यहाँ बनाइए, Naphthalene यहाँ बनाइए, Naphthalene का ऐसे स्ट्रक्चर यहाँ पे ऐसे, ठीक, बस यहाँ पे बॉन्डेड जो बीच में लगे हुए हैं इसी का थोड़ा बहुत चेंजिंग है, लेकिन आप लोग पहले वन, उसके बाद ऐसे कॉलम बना के और इसको तीन जगह ऐसे तोड़ दीजिए, ठीक। उसके बाद सोडियम, सोडियम यहाँ पे निकिल एच टू लगा हुआ है, इसका प्रेजेंस बना देना। इसके बाद उसके बाद वन फोर डिहाइड्रोनेप्थलीन, उसके one two three four tetra dehydronaphthalene और ये डिक्लाइन। बस यही आप लोग को तैयार करना है। लेकिन आप लोग को ऐसे नहीं तैयार करना है, आप लोग को सबसे पहले क्या करना है, आप लोग को यहाँ पे लिख के बता दूं, नहीं तो आप लोग स्ट्रक्चर देख के इतना ज़्यादा डर जाएंगे कि लेक्चर छोड़ के ही भाग जाएंगे कि नहीं ये तो कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो गया, आप पढ़ना ही नहीं है, आप छोड़ देंगे इस टॉपिक को ही। ऐसा कुछ नहीं करना है आप लोग को। ज़्यादा स्ट्रक्चर से भागेंगे तो कब तक भागेंगे, आगे आप लोग को बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर पढ़ने हैं, तो अभी से ही आप लोग मजबूती बनाए रखेंगे और थोड़ा ट्रिक के हिसाब से अगर पढ़ेंगे तो आप लोग ज़िंदगी में कभी भी नहीं भूलेंगे। और देखिए कोई भी सब्जेक्ट हार्ड नहीं होता है, अगर आप लोग उसको हार्ड लेके पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा हार्ड लगेगा, लेकिन उस सब्जेक्ट पर बहुत ज़्यादा अगर आपने मेहनत कर दिया, उसके बारे में अगर बहुत ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस कर देंगे तो कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जो आप लोग कभी भूल सकें। और उस सब्जेक्ट को अगर आप लोग, बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जो कि आप लोग को बहुत ज़्यादा इजी लगता है कि ये सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इजी है, आखिर वो सब्जेक्ट इजी क्यों है? क्योंकि आपने उस पर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, इसीलिए वो सब्जेक्ट आप लोग को इजी लगता है, ठीक। तो वो सब्जेक्ट आप लोग को इजी क्यों लगता है? क्योंकि आप लोग उसको बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ते हैं। और ये सब्जेक्ट आप लोग को समझ में नहीं आता है, बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ड स्ट्रक्चर है।
तो इस स्ट्रक्चर को दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस करिए, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार करिए प्रैक्टिस, ठीक। तो प्रैक्टिस करेंगे तो सब सब्जेक्ट आसान हो जाएगा, नहीं प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ज़्यादा हार्ड लगेंगे। तो देखिए चलिए आप लोग टॉपिक पे बात करते हैं, बात बहुत ज़्यादा हो गए हैं। तो देखिए स्ट्रक्चर आप लोग को इस तरीके से बना लेना है, फिर इसके बारे में ऐसे लिख देना है, ठीक। तो आसान हो गया ना, ये ऐसे बना लेना है, पहले सिंपल, उसके बाद Naphthalene, यहाँ पे ये कुछ लिख देना है, dihydronaphthalene one two three four tetrahydronaphthalene decline हो गया। ऑक्सीडेशन में, ऑक्सीडेशन में भी वही काम करना है जो मैं आप लोग को बताया हूँ, पहले ये बनाना, फिर इसमें देखिए one two three four, four बार कर देना, तो वन फोर नेप्थलोक्विनोन हो गया, पैथोडाई हो गया, पैथलिक एनहाइड्राइड हो गया, पैथलिक एसिड हो गया। एक बात आप लोग को और बताना चाहता हूं मैं कि अगर आप लोग एग्जामिनेशन में ऐसे बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनाएंगे तो आप लोग के सात नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो देखिए आप लोग के पेजेज बहुत ज़्यादा भरेंगे और जानते ही हैं अच्छे-अच्छे बनाएंगे स्ट्रक्चर, पेज भरेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर उठेंगे। तो एकदम अच्छी तरीके से बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनाइएगा एकदम अच्छी तरीके से, तब देखिए इसका कलाम, उसका कमाल आप लोग को रिजल्ट में दिखेगा कि कितने अच्छे आप लोग के रिजल्ट आएंगे। चलिए बात करते हैं क्लोरीनेशन की। तो क्लोरीनेशन में दो स्ट्रक्चर बना देना है। क्या करना है, Naphthalene बनाने के बाद दो स्ट्रक्चर बना देना है, C L two C L two excess होगा तो सी एल सी एल नीचे ऊपर, यहाँ पे one two three four C L, इसका नाम भी लिख देना है आप लोग को। तो हम लोगों ने इसमें क्या देखा, reduction oxidation, reduction oxidation and chlorination, बस यही तीन आप लोगों को लिखना है इसमें, ज़्यादा नहीं। आप लोग वैसे ही इतने देख के डर गए होंगे, लेकिन डरना नहीं है, बस आप लोग इतना स्ट्रक्चर तैयार करना है, ठीक, केमिकल रिएक्शन में इसके। और Naphthalene का सिंथेसिस आप लोग ये बना लीजिएगा, बेंजीन प्लस सुसाइनिक एनहाइड्रेट का हमारा फ्रेडल क्राफ्ट एसिलेशन होगा तो हमारा ये बनेगा, फिर इससे हमारा क्लीमन रिडक्शन होगा तो ये बनेगा, फिर फ्रेडल क्राफ्ट एसिलेशन होगा फिर हमारा ये बनेगा, फिर जिंक से हमारा एच सी एल के साथ होगा तो one two three four tetrahydronaphthalene बनेगा, फिर हमारा इसको हीट किया जाएगा डिहाइड्रोजिनेशन के द्वारा तो हमारा क्या बन जाएगा, Naphthalene, यही आप लोग का बन जाएगा। तो देखिए हम लोगों ने पूरा पढ़ लिया केमिकल रिएक्शन, इंट्रोडक्शन, इसके बारे में, Naphthalene के बारे में भी जान लिया। अब बात करने जा रहे हैं Phenanthrene की, तो चलिए देख लेते हैं Phenanthrene. Phenanthrene हेडिंग डालिएगा आप लोग Phenanthrene। अब Phenanthrene का स्ट्रक्चर क्या होता है, देखिए Phenanthrene का स्ट्रक्चर बना हुआ है जो कि दो ऐसे बना देना, उसके बाद यहाँ पे साइड में ऊपर से कर देना, ठीक, ये आपस में बना देना, इसी को हम लोग बोलते हैं Phenanthrene का स्ट्रक्चर, ठीक। तो ये जो हमारे होते हैं, it is appear as colourless monoclinic cluster with a faint aromatic odour and it is a solution exhibit blue fluorescence, ठीक। और ये कंपोज्ड होते हैं फेनिल एंड Anthracene से, ठीक, जो कि hence the name is phenanthrene. Anthracene जो होता है ये लीनियर होता है आइसोमर Phenanthrene के, ठीक। तो और ये यूज कहाँ किया जाता है? It is use in adhesive and solvent. तो इसके बारे में और भी जितना लिखना चाहते हैं दो तीन पॉइंट लिखे गए हैं। बात करने जा रहे हैं हम लोग केमिकल रिएक्शन की। तो केमिकल रिएक्शन में ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन, ये दो आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। देखिए ऑक्सीडेशन फेनेंथ्रेन का, उसके बाद ऑक्सीडेशन को हमारा इससे होगा तो हमारा क्या बनेगा, दिख रहा है ना, फेनेंथ्रेन क्यूनिन। उसके बाद देखिए रिडक्शन में यहीं पे लिखा गया है using tert butyl hydroxide and molybdenum acetylene, तो इसका यहाँ पे लिख दिया गया है एंड इट इज ऑक्सीडाइज होते हैं फिनेंथ्रोन क्यूनोन में जो हमारा बनता है। रिडक्शन में क्या होता है, जब सॉलिड लिथियम एल्युमिनियम हाइड्रेट जो होता है वह विगरसली सेकेंड होता है किसके साथ, मोल्टन फिनेंथ्रेन के साथ एट हाई टेम्परेचर पर। तो फेनेंथ्रेन जो हमारा होता है वो रिड्यूस हो जाता है नौ से दस डिहाइड्रो हाइड्रोफेनेंथ्रेन से। तो आप लोग बना लेना इसको। तो ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन देख लिया, ऑक्सीडेशन रिडक्शन एंड नाइट्रेशन, जो साठ है वही दिखाऊंगा, नहीं तो आप लोग वैसे ही डर जाएंगे। वन टू थ्री फोर आप लोग डाल लीजिएगा इसको, फोर फाइव मत करिएगा। तो वन टू देखा, उसके बाद थ्री फोर डाल लीजिएगा। तो चार ही बताऊंगा केमिकल रिएक्शन जो आप लोग को किसी भी तरीके से एग्जामिनेशन में तैयारी करना है। तो नाइट्रेशन में देख लीजिए क्या होता है, फेनेंथ्रेन से हमारा नाइन नाइट्रो फेनेंथ्रेन बनता है, ठीक, नाइन नाइट्रोफेनेंथ्रेन। और एसिलेशन, एसिलेशन में हमारा होता है phenanthrene undergoes acylation with the acetyl chloride in the presence of, in the presence of क्या है, aluminium chloride at zero degree Celsius and nine acid phenyl phenanthrene acetyl. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फेनेंथ्रेन से हमारा नाइन फेनेंथ्रेन बन रहा है, नाइन एसिटिल फेनेंथ्रेन। बस चार आप लोग को तैयार करना है केमिकल रिएक्शन में किसी भी तरीके से, इसीलिए साठ आप लोग को बता रहा हूँ। और साठली आप लोग को ये वन टू एंड जो यहाँ पे फाइव सिक्स दिया गया वो आप लोग थ्री फोर डाल लेना अपने कॉपी में और लिख लेना, ठीक। चलिए देखते हैं आगे हम लोग इसका सिंथेसिस थोड़ा सा आप लोग जान लीजिए। सिंथेसिस में आप लोग डालेंगे heading Friedel Craft acylation, Clemmensen reduction and ring closure, यही तीन चीज लिख के Naphthalene से हमारा सुसाइनिक एनहाइड्राइड बनेगा, फिर इससे हमारा होगा तो अल्फा Naphthalene प्रोपेनोइक एसिड बनेगा, ठीक। क्लीमेनिक रिडक्शन में क्या हो रहा है, अल्फा नेप्थलोनिक प्रोपेनोइक एसिड से हमारा क्या बन रहा है, देखिए गामा नेप्थलोनिक ब्यूट्रिक एसिड बन रहा है। फिर रिंग क्लोजर में क्या हो रहा है, रिंग क्लोजर में हमारा अल्फा नेप्थलोनिक ब्यूट्रिक एसिड से हमारा one keto one two three four tetrahydrophenanthrene बन रहा है, जिसका क्लीमेंसन रिडक्शन होगा तो one two three four tetrahydrophenanthrene बनेगा। इससे हमारा एरोमेटाइजेशन होगा एंड पैलिमेडियम होगा, तो फेनेंथ्रेन का हमारा स्ट्रक्चर बन के तैयार हो जाएगा। बस यही आप लोग का है रिंग क्लोजर का, ठीक। लास्ट हम लोग बात करने जा रहे हैं, नहीं लास्ट नहीं है, Anthracene है और एक आगे भी है आप लोग को।
तो चलिए देख लेते हैं Anthracene. Anthracene में सीधा सीधा तीन बेंजीन का स्ट्रक्चर एकदम सीरियल वाइज से बना देना, ठीक, वही होता है हम लोग का Anthracene. तो ये प्रेजेंट होते हैं anthracene oil and green oil fraction में, जो कि कोल तार के होते हैं, ठीक। And it is a colourless solid. ये जो हमारा होता है कलरलेस सॉलिड होता है, सॉल्यूशन के फॉर्म में होते हैं और ये एक्साइबिट करते हैं ब्लू फ्लोरेसेंस की। चलिए बात कर लेते हैं थोड़ा सा केमिकल रिएक्शन की। केमिकल रिएक्शन, तो केमिकल रिएक्शन में लिखेंगे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आकर्ष होता है किससे, 9 से 10 पोजीशन में होते हैं। तो Anthracene का हमारा आइसो पेंटोल होगा तो 9 से 10 डिहाइड्रोस होगा, ऑक्सीडेशन होगा Anthracene का तो 9 10 एंथ्राक्विनोन होगा, हेलोजिनेशन होगा। हेलोजिनेशन अगर आप लोग को इजी लगे तो हेलोजिनेशन लिख लेना, नाइट्रेशन का स्ट्रक्चर इजी लगे नाइट्रेशन लिख लेना, सल्फोनेशन समझ में आया तो सल्फोनेशन का स्ट्रक्चर बना लेना। लेकिन 3 से 4 आप लोग को लिखना है, बस 3 से 4 केमिकल रिएक्शन लिख देना है दोस्तों, जो कि सही रहेगा। तो ये पांचवा सल्फोनेशन छोड़ दीजिए आप लोग, अगर आप लोग बना लेते हैं तो बना लेना, नहीं तो आप लोग कम से कम oxidation, reduction, halogenation and nitration, एक एक लाइन का स्ट्रक्चर रिएक्शन है, आप लोग इसको कर लेना, ठीक। तो चलिए हम इसका देख लेते हैं सिंथेसिस। उसके बाद एक और है Triphenylmethane, वो भी कंप्लीट करके हम कंप्लीट कर देंगे। सिंथेसिस इसका यहाँ पे दिया गया है, सिंथेसिस आप लोग इसका लिख लेना। सिंथेसिस में बेंजिल क्लोराइड से हमारा फ्रेडल क्राफ्ट एसिलेशन होगा तो नाइन टेन डिहाइड्रो Anthracene बनेगा, फिर Anthracene हो जाएगा। तो पहला सिंथेसिस ये हो गया, दूसरा सिंथेसिस यहाँ पे दिया गया है, इसको आप लोग कर लेना। एक ही सिंथेसिस लिख देंगे तब भी सही है, ठीक, ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब देखिए आप लोग Triphenylmethane, Triphenylmethane क्या होते हैं, Triphenylmethane का सबसे पहले आप लोग बनाना स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर लिख देना। स्ट्रक्चर लिखने के बाद बना देना स्ट्रक्चर Triphenylmethane. Triphenylmethane में तीन स्ट्रक्चर ऐसे बना देना, थोड़े दूरी दूरी पे बॉन्ड निकाल के बीच में एन अटैच कर देना, यही हम लोग का स्ट्रक्चर होता है Triphenylmethane का। तो ये क्या होता है, it is a off white lumpy solid having the characteristics odour and ये डिकम्पोज करता है upon the burning and produce करता है टॉक्सिक फ्यूम्स को इंक्लूडिंग द नाइट्रोजन ऑक्साइड, ठीक। और ये कंपाउंड जो हमारे होते हैं इज नॉट बेसिक, ये बेसिक नहीं होते हैं, बट इट इज एज क्या होता है एक्वस सॉल्यूशन होते हैं जो कि एक वीक बेस होते हैं, ठीक। सिंथेसिस इसका आप लोग लिख लेना। सिंथेसिस में Diphenylmethane से फेनिल आयोडाइड होगा, नाइट्रोबेंजीन से हमारा ट्राइफेनिल मीन बन जाएगा। तो आज के लेक्चर में हम लोग क्या कंप्लीट कर लिए, आज के लेक्चर में हम लोगों ने polynuclear hydrocarbon totally totally unit four आप लोग का कंप्लीट हो गया है। अब इस सब्जेक्ट में केवल एक ही यूनिट बच रहा है, यूनिट फाइव केवल बचा हुआ है, वो भी बहुत जल्द आप लोग को कंप्लीट करा दूंगा आसान तरीके से। बस आप लोग हमारे चैनल पे जुड़े रहिए, कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन हो तो बस बता दीजिए हमको, ठीक। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक बस ज़रूर कर देना और अपने सभी दोस्तों के पास एक शेयर ज़रूर कर देना, ठीक। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.